मतलब होता है सामाजिकता, मतलब एक दूसरे से जुड़ सकें, एक दूसरे के सुख दुख को बांट सकें और एक दूसरे को सही सूचनाओं से अवगत करा सकें। इसी वजह से सोशल मीडिया ने जन्म लिया था। लेकिन हुआ क्या, सोशल मीडिया अब फेक न्यूज़ का एक अड्डा बन चुका है और जो लोग प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी कर रहे होंगे वो लोग देखते होंगे कि सोशल मीडिया पर जितनी फेक न्यूज़ फैलती है उतनी फेक न्यूज़ मतलब कभी रियलिटी में तो फैल ही नहीं सकती है। और आपने ये भी देखा होगा कभी-कभी कि कुछ बड़ी हस्तियों के निधन की गलत सूचनाएँ भी लोगों तक पहुँचा दी जाती हैं। सबसे बड़ी बात क्या है कि जैसे ही कोई गलत न्यूज़ हमें मिलती है, उसके सोर्स की, उसकी सत्यता की जांच किए बगैर लोग उसे धड़ाधड़ फॉरवर्ड करने लगते हैं और कई लोग तो फटाफट उस पर अपना नाम भी लिख देते हैं। उन्हें लगता है कि हाँ, ताकि हमें क्रेडिट मिल सके कि सबसे पहले न्यूज़ मैंने दी है। आ, कुछ बड़े-बड़े न्यूज़ चैनल भी हैं जिन्होंने बाद में माफ़ी भी मांगी है, लेकिन फ़िलहाल ये बहुत ही गलत ट्रेंड है। और आपके पास ब्रेन है तो ये जो तस्वीर है बहुत कुछ कहती है कि इसमें एक व्यक्ति है जो कह रहा है कि धन्यवाद प्रभु जी, मैं अपना दिमाग वो वापस कर रहा है कि ले लीजिए, मुझे ज़रूरत नहीं है, मेरे पास व्हाट्सएप है ना, बस सब काम चला चला लूँगा मैं वहीं से। एनीवे फ्रेंड्स, आज 23 जनवरी है और आप सभी को नेताजी सुभाष चंद्र बोस जयंती की ढेर सारी बधाई और शुभकामनाएं। नेताजी सुभाष चंद्र बोस जी की जो जयंती होती है उसे पराक्रम दिवस के रूप में भी मनाया जाता है। तो आज पराक्रम दिवस है और गणतंत्र दिवस की आज से शुरुआत भी हो रही है। हर वर्ष 24 होती थी, लेकिन इस वर्ष 23 जनवरी से ही गणतंत्र दिवस की शुरुआत हो रही है। तो आप सभी को गणतंत्र दिवस की अग्रिम शुभकामनाएं। बात करते हैं उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती के बारे में। तो उनहत्तर हजार सहायक अध्यापक भर्ती में चयनित हुए जितने भी अभ्यर्थी हैं उनको नियुक्ति पत्र जारी होने के बावजूद ज्वाइनिंग नहीं कराने पर सचिव पीएनपी प्रयागराज से जवाब तलब किया गया है। प्राधिकारी को अपना जवाब दो हफ्ते में देना है। आदेश न्यायमूर्ति आर आर अग्रवाल ने मुजफ्फरनगर के गौतम मंझोलिया की याचिका पर दिया है। कोर्ट ने सरकारी वकील से भी इस संबंध में जानकारी को तलब किया है। अब देखिए यहाँ पर मामला है कि याची जो है वो अनुसूचित जाति का है और लिखित परीक्षा में सफल घोषित किया गया, जिला आवंटन हुआ, शैक्षिक दस्तावेज दिखाए और 5 दिसंबर को उसे नियुक्ति पत्र दिया गया। उसे 7 दिन में चार्ज लेने का निर्देश दिया गया, लेकिन बीएसए ने ज्वाइन नहीं कराया। तो याची ने प्रत्यावेदन किया और अभी तक उसे ज्वाइन नहीं कराया गया। तो मामला कोर्ट में है और अब कोर्ट ने जवाब मांगा है पीएनपी प्रयागराज से और 2 हफ्ते में जवाब देने के लिए कहा है। देखिए यहाँ पर सचिव उत्तर प्रदेश बेसिक शिक्षा परिषद प्रयागराज के द्वारा समस्त जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी उत्तर प्रदेश और समस्त मंडलीय सहायक शिक्षा निदेशक उत्तर प्रदेश के लिए एक नोटिस जारी हुई है। इसमें कहा गया है कि कोविड संक्रमण के रोकथाम के मद्देनज़र प्रदेश के कक्षा 1 से 8 तक समस्त परिषदीय हों, सहायता प्राप्त हों, मान्यता प्राप्त हों, कस्तूरबा गांधी वाले हों, विद्यालय एवं अन्य बोर्ड के विद्यालयों को 30 जनवरी तक बंद किए जाने के संबंध में सूचना प्रेषित की गई है। अब यहाँ पर ध्यान देने योग्य जो बात है वो मैं आपको बताता हूँ कि जो विद्यालय हैं 22 जनवरी के अनुपालन में कोरोना संक्रमण की रोकथाम के दृष्टिगत 30 जनवरी तक तो बंद रहेंगे, लेकिन इसमें क्या होगा कि छात्र छात्राएँ विद्यालय में उपस्थित नहीं होंगे, बट विधानसभा सामान्य निर्वाचन 2022 संबंधी कार्य और अन्य प्रशासनिक कार्य के लिए समय समय पर निर्गत निर्देशों के अनुपालन के लिए शिक्षक और अन्य कर्मचारी जो रहेंगे वो विद्यालय में अनिवार्य रूप से उपस्थित रहेंगे। ठीक है, और ये भी कहा गया है कि मिशन प्रेरणा की ई पाठशाला 6.0 के तहत ऑनलाइन कक्षाओं का संचालन होगा। केंद्रीय विद्यालय में शिक्षक और शिक्षकेतर कर्मचारियों की उपस्थिति कोविड प्रोटोकॉल के तहत होगी। बेसिकली सार सारांश यही है कि उत्तर प्रदेश के सभी जो विद्यालय हैं वो बंद कर दिए गए हैं 30 जनवरी तक, लेकिन जो स्टाफ होता है, टीचर्स और अदर्स, उनकी उपस्थिति अनिवार्य कर दी गई है। नोटिस आप telegram channel पर पा जाएँगे, एक बार पढ़ लीजिएगा। चुनाव आयोग ने भी एक विज्ञप्ति जारी की है और इसमें यह कहा है कि पाँच राज्यों जहाँ विधानसभा सामान्य निर्वाचन 2022 की प्रक्रिया गतिमान है, उन राज्यों के जो मुख्य सचिव हैं, मुख्य निर्वाचन अधिकारी हैं, स्वास्थ्य सचिव के साथ 22 जनवरी को एक मीटिंग हुई है वर्चुअल, और कहा गया कि रोड शो, पद यात्रा, साइकिल, बाइक, वाहन रैली और जुलूस ये 31 जनवरी तक प्रतिबंधित हैं। और पॉइंट तीन जो है थोड़ा सा महत्वपूर्ण है, ये कहा जा रहा है कि एक फरवरी 2022 से 12 फरवरी 2022 तक राजनैतिक दलों एवं निर्वाचन लड़ने वाले उम्मीदवारों को अधिकतम 500 व्यक्तियों अथवा मैदान की क्षमता के 50 प्रतिशत अथवा राज्य आपदा प्रबंधन प्राधिकरण द्वारा नियत सीमा जो कम हो तक भौतिक रूप से मीटिंग्स की अनुमति प्रदान की गई है। डोर टू डोर कैंपेन में 10 व्यक्ति भाग ले सकते हैं, पहले पाँच व्यक्ति भाग ले सकते थे। और इस प्रकार से कुछ अन्य निर्देश भी जारी किए गए हैं चुनाव आयोग के द्वारा चुनाव को लेकर। ठीक है, और यूपीटीईटी की परीक्षा आज हो रही है। मैंने आप लोगों से बहुत पहले कहा था कि यूपीटीईटी को लेकर सोशल मीडिया हो या यूट्यूब चैनल हो, यहाँ तक कि कुछ बड़े चैनल भी हैं जिन्होंने विद्यार्थियों को खूब छकाया है, खूब झूठ बोला व्यूज के लिए, और व्यूज विद्यार्थियों ने दिए भी, खूब व्यूज दिए उनको, और कुछ लोगों का चैनल ही ग्रो हो गया। मतलब झूठ बोल बोल के लोग खूब अपना नाम भी कमा लिए। एनीवे, परीक्षा तो नियत समय पर हो रही है। मैंने आप लोगों से कई बार चीख चीख कर कहा कि परीक्षा के बारे में कोई भी संदेह मत रखिए, परीक्षा इस बार होगी, क्योंकि सबसे बड़ी बात यह थी कि परीक्षा जो टली थी अट्ठाईस नवंबर को, उसके बाद एक बड़ा सवाल था कि एक निष्पक्ष और पारदर्शी प्रक्रिया के तहत परीक्षा को पूरा करवाना, और जो कि मतलब जितने भी इसमें घुसते हैं ना वो सारे चोर, जो परीक्षा में चोरी करके प्रश्न पत्रों को बांट डालते हैं और जो सही विद्यार्थी होते हैं उनको अपनी प्रतिभा का लाभ नहीं मिलता है। तो ऐसे लोगों से बचाव करते हुए यानी कि पूरी शुचिता के साथ परीक्षा को कराना, यह सरकार के लिए एक चैलेंज था और फिर आज सरकार ने इस चैलेंज को एक्सेप्ट किया है और परीक्षा आज हो रही है और पूरे प्रयास किए जा रहे हैं कि परीक्षा पूरी शुचिता के साथ पूरी हो। और इसके बारे में अब परीक्षा हो जाए तो फिर मैं आपको आंसर की भी अवेलेबल करवा दूंगा शाम को, ठीक है। परीक्षा होने दीजिए उसके बाद। तो फिर उत्तर प्रदेश में आयोजित होने वाली लेखपाल भर्ती के लिए अब देखो बहुत कम टाइम बचा हुआ है, 28 जनवरी तक ही आवेदन कर पाएंगे आप, उसके बाद तो आवेदन भी नहीं हो पाएगा। तो लेखपाल भर्ती के लिए जो लोग आवेदन कर रहे हैं वो लोग ये जानना चाहते होंगे कि लेखपाल भर्ती के बाद उनकी परीक्षा कब तक होगी। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर पूरी उम्मीद जताई जा रही है, हालांकि ऑफिशियली अभी तक कुछ कहा नहीं गया है, लेकिन अखबार कह रहा है कि ये जो परीक्षा होगी वो मार्च में हो सकती है। मैं भी आपसे यही कहूँगा कि आप अपनी तैयारी को पूरा करिए, मार्च में रिवीजन का टाइम रखिएगा, मतलब जनवरी फरवरी में बहुत ज़्यादा सिलेबस तो है नहीं, सिलेबस को कवर कर डालिए और मार्च में इसकी तैयारी आप लोग स्टार्ट करिएगा रिवीजन वाली। फिलहाल देखो जो मेरी ओर से राय है वो यही है कि मार्च में पॉसिबल नहीं है, ये परीक्षा अप्रैल में ही हो पाएगी और अप्रैल में ही वीडियो की पुनः परीक्षा भी हो सकती है। मार्च में पॉसिबिलिटी कम दिखाई देती है। और जो परीक्षा होगी ये ऑफलाइन मोड में ही होगी, इस बात को लेकर बिल्कुल आश्वस्त रहिए। ऑनलाइन मोड में परीक्षा कराने की तैयारी अभी यूपी ट्रिपल एस सी की नहीं है और इतनी जल्दी UP triple S C online mode में आ भी नहीं सकता है, ठीक है। ऑनलाइन मोड में परीक्षा कराने के लिए तमाम तैयारियां करनी पड़ती हैं और बहुत सारे शिफ्ट में परीक्षा होती है। ऑफलाइन में तो एक ही दिन या मैक्सिमम दो दिन में परीक्षा करवा ली जाती है, लेकिन ऑफलाइन मोड में अगर परीक्षा होती है तो समय कम लगता है, ऑनलाइन मोड में समय ज़्यादा लगता है और तैयारियां अधिक करनी पड़ती हैं। जो लोग अभी इलाहाबाद हाई कोर्ट की आर ओ आर ओ की परीक्षा में शामिल हुए उन लोगों को पता होगा कि जितने सिस्टम बस उतने ही अभ्यर्थी होते हैं, तो परीक्षा में वक्त लगता है। तो फिलहाल ऑफलाइन मोड में ही आप लोग तैयारी करिए। और शिक्षक पात्रता परीक्षा में एसटीएफ की नज़र साल्वर गैंग पर भी है। कॉल डिटेल्स और व्हाट्सएप चैट की मदद से ट्रैप करने की कोशिश चल रही है। प्रयागराज में ही शिक्षा माफिया डॉक्टर के एल पटेल समेत एक दर्जन से अधिक साल्वर फरार हैं। बीते कई परीक्षाओं में उनकी सक्रिय भूमिका रही है। सीओ एसटीएफ नवेंदु सिंह ने बताया कि फरार आरोपियों पर नजर रखी जा रही है। हर परीक्षा केंद्र के अंदर और बाहर निगरानी की जा रही है। होटल में रुके संदिग्धों की तलाश चल रही है। पेपर आउट कराने वालों से लेकर दूसरों की जगह परीक्षा देने वाले साल्वर गैंग को ट्रेस किया जा रहा है। इसके अलावा इस पेपर से जुड़े अफसरों व कर्मचारियों पर भी निगाहें हैं। एसपी सिटी दिनेश सिंह ने बताया कि शनिवार को भी प्रमुख परीक्षा केंद्रों पर निरीक्षण किया गया है। पेपर पहुंचने और पेपर बांटने तक सब कुछ ऑनलाइन रहेगा। बीते दिनों पेपर आउट प्रकरण के कई आरोपियों का नाम प्रकाश में आया था, लेकिन पुलिस उन्हें गिरफ्तार नहीं कर पाई। तो फिलहाल एक बड़ा चैलेंज है और टीईटी के लिए कोरोना कक्ष स्थापित करने के निर्देश दिए गए हैं। सचिव पीएनपी की ओर से शनिवार को निर्देश जारी किया गया कि जिन्हें यानी जिन अभ्यर्थियों में कोरोना के लक्षण दिखाई दे रहे हैं, उन्हें भी अलग कमरे में बैठाकर उनकी भी परीक्षा कराई जाएगी। पूरी तैयारियाँ की गई हैं और आज परीक्षा अपने तय समय पर हो रही है। ओमिक्रॉन से बचकर रहिएगा फ्रेंड्स, दुनिया भर में तबाही मचाने वाला कोरोना वायरस का सबसे संक्रामक स्वरूप ओमिक्रॉन अब तीन हिस्सों में बढ़कर और ज़्यादा सख्ती से फैलने लगा है। ओमिक्रॉन के सब वेरिएंट हैं B A one, B A two और बी ए थ्री। इनमें बी ए डॉट टू जो है ये सबसे तेज़ी से फैल रहा है और जल्दी B A dot two sub variant पूरी दुनिया में ओमिक्रॉन के मूल स्वरूप की जगह ले सकता है। वैज्ञानिकों का कहना है कि ओमिक्रॉन के मुकाबले बी ए पॉइंट टू अधिक संक्रामक है, इसलिए ब्रिटेन की हेल्थ सिक्योरिटी एजेंसी ने इसे जांच की श्रेणी में रख दिया है। तो बिल्कुल आपको जो है सावधान रहना है और बिल्कुल जो है आप अलर्ट रहिए, ठीक है। तो आज की वीडियो में दोस्तों बस इतना ही। शीघ्र मिलते हैं आपसे एक नए वीडियो में, तब तक के लिए दीजिए। नमस्कार, जय हिंद।